बड़े से बड़ा लक्ष हो, कठिन से कठिन चुनोती हो, भारत के लोगों का सामुहिक बल, सामुहिक शक्ती हर चुनोती का हल निकाल देता है। अभी हमने दो-तीन दिन पहले देखा कि देश के पस्चिमी छोर पर कितना बड़ा साइकलोन आया। तेज चलने वाली हवाएं, तेज बारिश, साइकलोन विपर जोई ने कठिना कुछ तहस नहस कर दिया। लेकिन कठ के लोगों ने जिस हिम्मत और तैयारी के साथ इतने खतरनाक साइकलोन का मुकाबला किया, वो भी उतना ही अभूतुर्व है। दो दिन बाद ही कठ के लोग अपना नया वर्ष यानि असाड़ी बीच भी मनाने जा रहे हैं। ये भी संयोग है कि अशाड़ी बीच कठ में वर्षा की सरुवात का प्रतीक मना जाता है। मैं इतने साल कठ आता जाता रहा हूं, वहां के लोगों के सेवा करने का मुझे सवभागे भी मिला है। और इसके लिए कठ के लोगों का होसला और उनकी जिजी विशा के बारे में मैं अच्छी तरह जानता हूं। दो दसक पहले के विनासकारी भूकम के बाद जिस कठ के बारे में कहां जाता था वो कभी उठ नहीं पाएगा। आज बही जिला देश के तेजी से विक्सित होते जिलों में से एक है। मुझे विश्वास हैं। साइकलोन विपरजोय ने जो तबाही मचाई है। उससे भी कठ के लोग बहुत तेजी से उभर जाएंगे। साथियों प्राकृतिक आपदाओं पर किसी का जोर नहीं होता। लेकिन बीते वर्षों में भारत ने आपदा प्रभंधन की जो ताकत विक्सित की हैं। वो आज एक उधान बन रही है। प्राकृतिक आपदाओं से मुकाबला करने का एक बड़ा तरीका है प्रकृतिका सवरक्षण। आजकल मौनसून के समय में तो इस दिशा में हमारी जिम्मेतारी और भी बढ़ जाती है। इसलिए ही आदेश कैद रही जैसे अभियानों के जरिये सामोहिक प्रयास कर रहा ह झाल